Hello friends, tech YouTuber में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में जैसे आप अपने play store को जब भी ओपन कर रहे हैं तो आपको Problem आ रही है, जो समथिंग रॉन्ग टाइम का ऑप्शन आ रहा है। तो फ्रेंड, इसको कैसे फिक्स करेंगे, इसको कैसे सही करेंगे, विद प्रूफ के साथ आपको सही दिखाएंगे करके, और आसानी से आप कभी भी अपने play store को जब ओपन करेंगे तो आसानी से ओपन होने लगेगा और आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। जो देख सकते हैं हमारा play store है ये, तो हम अपने play store को जब ओपन करते हैं तो फ्रेंड हमारा जब ही ओपन होता है तो इस तरह से आ जाता है। फ्रेंड हमारा डाटा ऑन है लेकिन हमारा ये दिक्कत आ रहा है, जो इसको हम फिक्स करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। इसके लिए फ्रेंड इसको फिक्स करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से आप अपने मोबाइल की सेटिंग में जाएंगे। जो इस सेटिंग पर क्लिक करेंगे तो सेटिंग में आने के बाद स्क्रॉल करते जाएंगे। तो फ्रेंड यहाँ से स्क्रॉल करने के बाद यहाँ से ऐप्स का ऑप्शन है, इस ऐप्स पे आपको क्लिक कर देना है। जब ऐप्स पर क्लिक होंगे तो यहाँ से फ्रेंड आपको देख सकते हैं मैनेज ऐप्स का ऑप्शन है, तो इस मैनेज ऐप्स पे आपको क्लिक कर देना है। जब मैनेज ऐप्स पर क्लिक होंगे तो यहाँ से आपका मोबाइल का सिस्टम आ जाएगा। सिस्टम जितने ऐप रहेंगे यहाँ शो कर देंगे। फ्रेंड यहाँ शो करने के बाद यहाँ से आपको क्या करना, सर्च कर लेना है या अपना नीचे स्क्रॉल करके आप अपने ऐप्स को देख सकते हैं play store को। तो जैसे हम play store लिखेंगे तो यहाँ से डायरेक्टली हमारे ऊपर में सर्च में आ जाएगा। तो देख सकते हैं इस पर हम आ जाएंगे। इस पर फ्रेंड आने के बाद यहाँ से आपको देख सकते हैं स्टोरेज का ऑप्शन है। इस स्टोरेज पे आपको क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से क्लियर ऑल कैचेस का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको बैक हो जाना है। फ्रेंड बैक होने के बाद यहाँ से जितने भी आपको परमिशन रहता है आपको देख सकते हैं अलाउ होना चाहिए। बाय the way आपका अलाउ नहीं रहेगा तो आपको दिक्कत होगी। तो देख सकते हैं फ्रेंड हमारा परमिशन अलाउ है। इसके पर से फ्रेंड आपको यहाँ से देख सकते हैं, आपको यहाँ से रिस्केट डाटा यूजेज का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको देख सकते हैं हमारा जो था मोबाइल का डाटा है इस तरह से टिक है, तो इसका आपका भी टिक रहना चाहिए। तो फ्रेंड हमारा देख सकते हैं सभी हो चुका कंप्लीट। उसके पर से फ्रेंड आपका फ़ोन में जो था गूगल का सर्विस होगा, तो गूगल को सर्विस यहाँ से क्लिक करेंगे तो आपको गूगल का सर्विस आ जाएगा। बाय the way आपके फ़ोन में नहीं होगा तो आप उसको छोड़ दीजिएगा। जैसे देख सकते हैं गूगल हम सर्विस लिखेंगे लिखेंगे तो फ्रेंड आप यहाँ से शो कर देगा। जैसे बाय the way आपके फ़ोन में गूगल सर्विस होगा तो गूगल सर्विस को भी आप यहाँ से क्लियर कर लीजिएगा। तो देख सकते हैं इस तरह से हम सर्विस लिखेंगे तो हमारे फ्रेंड नहीं है तो हम यहाँ से क्लियर कर नहीं करना चाहते हैं, तो अन्य हमारा नहीं है तो यहाँ से हम बैक हो जाएंगे। फ्रेंड यहाँ से बैक होने के बाद आपको क्या करना है, फिर से आप अपने मोबाइल को एक बार रूबूट कर लीजिएगा। जो आप अपने मोबाइल को एक बार रूबूट करेंगे तो यहाँ से आपको रूबूट का ऑप्शन है, यहाँ से देख सकते पावर बटन दबाएंगे, पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा, यहाँ से रोबोट का ऑप्शन आएगा, एयर, एयर फ्लाई मोड का ऑप्शन आएगा, यहाँ से साइलेंट का ऑप्शन आएगा। तो फ्रेंड आपको रोबोट करने के बाद कुछ टाइम बाद आप अपने मोबाइल का डाटा को ऑन करेंगे और अपने फ़ोन को ज़्यादा ऑन करने के बाद आप यहाँ से फिर से अपने मोबाइल डाटा को ऑन करने के बाद play store को जब ओपन करेंगे तो कुछ टाइम बाद इस तरह से आपको सिस्टम लोडिंग लेगा। आपका डाटा जब स्पीड देगा तो तुरंत ही ओपन हो जाएगा।
और जैसे आपका ओपन जस्ट नहीं हो रहा तो इस तरह से आपको वेट करना पड़ेगा, क्योंकि आप इसको नया वर्जन करना चाहते थे तो नया वर्जन इस तरह से अब जब क्लियर डाटा किए हैं तो आपको वेट करना पड़ेगा। तो देख सकते हैं इस तरह से हमारा सिस्टम लोडिंग ले रहा है और हमारे फ़ोन में डाटा जो होता है स्पीड भी दे रहा है और यहाँ से लोडिंग ले रहा है तो हमारा कुछ वेट करना पड़ेगा, उसके पास से डायरेक्टली ओपन हो जाएगा। तो देख सकते हैं फ्रेंड हमारा ओपन हो चुका है कम्प्लीटली। ओपन होने के बाद फ्रेंड आपको क्या करना है, यहाँ से आपको अपने लोगो पर जब क्लिक करेंगे डीपी पे तो यहाँ से आपको सेटिंग का ऑप्शन है, इस सेटिंग पे आपको क्लिक कर देना है। जब यहाँ सेटिंग पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको अबाउट का ऑप्शन है, तो यहाँ, यहाँ से अबाउट पे आपको क्लिक कर देना है। जब अबाउट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से ऑप्शन में आ जाएगा play store अपडेट का ऑप्शन, तो यहाँ से अपडेट play store का ऑप्शन है तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जब इस, इस पर आपको क्लिक होंगे तो यहाँ से आपको जितना रहेगा मतलब आपका play store का सिस्टम रहेगा आपको अपडेट होने लगेगा और आपको यहाँ से नोटिफिकेशन भी आ जाएगा। तो देख सकते हैं इस तरह से फिर हमारे फ़ोन में स्टोरेज कम है तो हमारा अपडेट का ऑप्शन शो नहीं करता है। तो फ्रेंड आपको इस तरह से आपको बैक हो जाना है, उसके पर से इसको एप्लीकेशन को आप अपडेट कर लीजिएगा। इस तरह से अपडेट करने के बाद फिर से आपको क्या करना है, जब आप अपने ओपन करेंगे इस एप्लीकेशन को तो आसानी से ओपन होने लगेगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। इस तरह से कम्प्लीटली आपको दिक्कत खत्म हो जाएगा, समथिंग रॉन्ग टाइम का समस्या खत्म हो जाएगा। ये तरीका कैसा लगा comment में ज़रूर बताएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। इससे क्या होगा कि हमारी नई नई वीडियो आपको हमेशा मिलती रहेगी।